हमारी पीड़ा बहुत है, हमको भर पेट खाना भोजन नहीं दे पाती है सरकार। हमसे एक जो मजदूरी होती है वो भी नहीं दे पा रही है। दिन के जो है सभी का ड्यूटी होता है आठ घंटे का, सरकार हमसे दस घंटे का ड्यूटी लेती है। मानो तो चौबीसों घंटा कभी समाज सेवा के लिए जाओ, कभी किसी को इंजेक्शन लगवाए जाओ, किसी को प्रसूति है तो हॉस्पिटल लेके जाओ, किसी महिला का वोटर आईडी नहीं बना तो उसका वोटर आईडी बनवाने जाओ, किसी का आधार कार्ड नहीं बना उसका आधार कार्ड बनवाने जाओ, कोई दर्द से कराह रहा है उसको पहुंचाओ हॉस्पिटल, कभी कुछ कभी कुछ, तो कितने काम करें। पेट में भोजन भी ना देगी सरकार, भूखे पेट भजन होता है क्या? भोजन भूखे पेट भजन नहीं होता। ये सरकार कान खोल के खोल कर सुन ले कि पिछले साल हम रोज़ा, हम मुस्लिम महिला रोज़ा रख करके मेरा ड्यूटी लगा था इसमें क्वारंटाइन में, रोज़ा रख करके हमको लू मार दिया था। मेरे पास पैसा के इलाज के लिए पैसा नहीं था कि लोग जो है हमको मोहल्ले वाले मेरा इलाज करवाए। क्या दिन दिखाई है सरकार, ऐसी बहुत शर्म आती है ऐसी सरकार पे हमको। हम ही, मेरा नाम नौशाबा तरन्नुम है। जब मुख्य माननीय मुख्यमंत्री को संवाद भवन में अगस्त में पंद्रह अगस्त को 2015 में हमने मुख्यमंत्री को ताज पहनाया था, तो मुख्यमंत्री ने हमसे कहा था, ये तालीमी मरकज़ के नौशाबा तरन्नुम से सुन ले मुख्यमंत्री, सुन ले इस चीज़ को कान खोल कर। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, आपने हमसे कहा था कि आपने ताज पहनाया है तो उसकी लाज बचाना, और हमने तो अपनी आपकी लाज, ताज की लाज बचाई, लेकिन आप अपने ताज की लाज नहीं बचा रहे हैं। कान खोल करके सुन लिए। अगर आप हम एक हम अपना परिश्रमिक मानदेय चाहते हैं।
क्या चाहती है मुख्यमंत्री साहब? कितना चाह रही हैं आप?
इस महंगाई को देखते हुए वो जो अपना मेरा मानदेय निर्धारित कर दे, चौबीस से तो कम नहीं। मेरा हमको छियानवे सौ अस्सी रुपया मिलता है।
अभी कितना मिल रहा है आपको? कब से काम कर रही हैं आप?
दो हज़ार नौ से।
दो हज़ार नौ से काम कर रहे हैं। आपके घर में कितने बच्चे हैं?
चार बच्चे हैं।
तो भरण पोषण हो जाता है इतने पैसे से?
एकदम बिल्कुल नहीं। हम क्या थे, मेरा इलाज के बिना देखिए मेरा क्या दशा हो गया है।
क्या आपको हुआ है? इतना क्या चीज़ का चेहरा?
ये आर्थिक जो होती है स्थिति आदमी की जो दयनीय है, ये डिप्रेशन और घुटन वाली ज़िंदगी जो है ना, हम बर्बाद हो चुके हैं। तो रहने के लिए छत, सर पे छत नहीं, खाने को पेट में भोजन नहीं, ढंग का कपड़ा नहीं, और हमको मेरा प्रतिनियोजन कर दिया गया है अपने स्कूल से दूसरे स्कूल में, जहां मेरा नियोजन।
अच्छा ये बताइए, ये जो नौकरी जो मिला आपको, कितना मेहनत करना पड़ा था?
बहुत मेहनत, हम मेहनत से नहीं हटते। ये मेरा समाज, मेरा दीन, मेरा मज़हब, मेरा इस्लाम मेहनत करने के लिए कभी नहीं पीछे हटने के लिए क्या है। बस मेरा मेहनताना दे दे, जो मेरा परिश्रम।
कब से मांग कर रही हैं आप मेहनताना का?
हम लोग लगभग जब ये जो शुरू हुआ है, सभी का जो है पंद्रह परसेंट बढ़ रहा है सर टीचरों को, जबकि उनका एक काम निर्धारित है कि स्कूल में ड्यूटी करना है।
आपका काम तो यही है ना, जो बच्चे टोला में घूम रहे हैं उन्हें एजुकेट करना, उन्हें प्रोत्साहित करके स्कूल भेजना, साथ साथ जो महिलाएं निरक्षर है उनको साक्षर करना, जो पंद्रह वर्ष से लेकर पैंतालीस वर्ष की जो महिलाएं हैं, ये सब काम करती है ना आप?
मैंने अभी नहीं, ये इतना ही तक हम सीमित नहीं है, ये हम इतने ही तक सीमित नहीं हैं।
अच्छा, इससे भी ज़्यादा काम करती है।
हम जो है बच्चों को पहले ट्यूशन कराने के बाद स्कूल पहुंचाने का काम करते हैं। हेडमास्टर हम लोगों से अपने ऑफिस में बैठकर हम लोगों से पढ़वाने का, ब्लैक बोर्ड पे बच्चों को टीचर की तरह पढ़वाने का। मुख्यमंत्री कहते हैं कि आप टीचर नहीं हैं, वहाँ इनके शिक्षक जो हमसे टीचर का काम ले रहे हैं। उतना ही नहीं बल्कि फिर अक्षर आंचल योजना चलाने के बाद फिर गांव मोहल्ले की लोगों की, जो भी समाज के लोगों की परेशानियाँ, अभी शराबबंदी का आ गया है कि शराब का जो लोग अगर पाए गए कि जिन पे शंका होती है, जो पी करके पड़े हैं या कहीं बिक रहा है या किस कुछ हो, तो वहाँ पे टोल फ्री नंबर पे कॉल करके, तो ये समाज में हम लोगों को टारगेट किया जा रहा है। भूखे पेट रहो सो अलग, चौबीस घंटा मेहनत करे सो अलग, ऊपर समाज से दुश्मनी भी। अगर वैसे चिन्हित लोगों को हम खबर करते हैं तो लोग हमको टारगेट करा, मेरे घर पे आ जा रहा लाठी डंडे लेकर के, तो क्या माननीय मुख्यमंत्री हमको कोई सिक्योरिटी दिए हुए हैं जो इस तरह का काम ले रहे हैं? सब काम के लिए शिक्षा सेवक याद आता है और मानदेय देने के लिए इनको शिक्षा सेवक याद नहीं आता है।
अब अब आप लोग क्या करेंगे?
अपने पेट के आगे जो है ना, आग के लिए मरता क्या नहीं करता। तो मुख्यमंत्री भी सुन लें कि जब इन्होंने अपनी ताज की लाज बचवा ली हमसे, तो अब ये अपनी ताज की लाज निभा लें, वरना हम लोग रोड पे आने में अब कोई देर नहीं करेंगे।
जी हाँ, यही है इनकी दर्दनाक कहानी। सोच सकते हैं, एक महिला, इनके घर में चार बच्चे हैं, कम मानदेय मिलता है, महंगाई चरम सीमा पर है। आप सोचिए कितने कम पैसे में अपना भरण पोषण कर रहे हैं। प्लीज़ इनके हित में, तालीमी मरकज़ के हित में इस खबर को वायरल कीजिए ताकि में सोए हुए नीतीश कुमार जी को यह दिखे। धन्यवाद आपका।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।